Hello and welcome to loveneesh sir ki class. आज की ये शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet worksheet नंबर सैंतालीस, जो कि कक्षा नौवीं के विद्यार्थियों के लिए है। यह ली गई है सामाजिक विज्ञान के इतिहास विषय से, जिसमें हम समझ रहे हैं अध्याय नंबर दो, यूरोप में समाजवाद एवं रूसी क्रांति को। और आज जिस टॉपिक पर हम चर्चा करेंगे उसका नाम है यूरोप में बदलते हालात, यानी यूरोप में किस तरह से हालात बदल रहे थे उनके बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं और उस समय कौन-कौन से वर्ग थे, उनके क्या-क्या विचार थे, उनके बारे में बात करेंगे। तो चलिए बिना समय गंवाए शुरुआत करते हैं मेरे साथ और समझने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे पुरातनवादी लोगों की, जो जिन्हें हम कंजर्वेटिव के नाम से भी जानते हैं। इंग्लिश में हम उनको कंजर्वेटिव कहते हैं, यानी कि जो पुरानी परंपराओं से जुड़े रहने वाले लोग होते हैं ना, उनको हम पुरातनवादी कहते हैं। 19वीं सदी तक आते आते वे इस बात को स्वीकार करने लगे कि परिवर्तन अवश्यंभावी है, जो उनके पुराने विचारों के विपरीत था, जो परिवर्तन का विरोध करते थे। यानी 19वीं सदी, 19वीं सदी का मतलब होता है सन 1800 से 1899 तक। तब तक जो पुरातनवादी यानी पुराने विचार वाले लोग थे वो ये समझने लग गए थे कि भाई अब बदलाव तो ज़रूरी है, लेकिन ये बदलाव जो था वो उनके विचारों के बिल्कुल विपरीत था और वो इस परिवर्तन का विरोध करते थे। परंतु वे चाहते थे कि अतीत का सम्मान किया जाए, यानी परिवर्तन तो किया जाए लेकिन जो अतीत में हुआ उसको भी सम्मान दिया जाए। उनके विचार से परिवर्तन की प्रक्रिया धीमी होनी चाहिए, यानी परिवर्तन एकदम ना आए बल्कि धीमे धीमे आए। फिर उसके बाद होते हैं रेडिकल लोग। रेडिकल लोग वो लोग होते हैं जो कि आमूल चूल परिवर्तनवादी होते हैं, यानी कि जो चाहते हैं कि एकदम परिवर्तन होना चाहिए, यानी बहुत जल्दी, शीघ्रतिशीघ्र। आबादी में बहुमत के आधार पर ये लोग शासन चाहते थे। ये चाहते थे कि आबादी में जिसका बहुमत हो उसी के आधार पर शासन का भी चुनाव हो। इनमें से बहुत सारे लोगों ने महिला मताधिकार आंदोलन का भी समर्थन किया, यानी ये लोग चाहते थे कि महिलाओं को भी वोट देने का अधिकार मिले। ये बड़े जमींदारों और संपन्न उद्योगपतियों को प्राप्त विशेष अधिकारों के खिलाफ थे, यानी ये नहीं चाहते थे कि जो बड़े लोगों को जन्म पर आधारित या विशेष अधिकार जो उनको मिल जाते थे उद्योगपतियों को या फिर जमींदारों को, वो नहीं मिलने चाहिए। वे निजी संपत्ति के विरोधी नहीं थे, परंतु संपत्ति केवल कुछ लोगों के पास हो इसका विरोध वो करते थे। यानी कहते थे, ये लोग मानते थे कि निजी संपत्ति होनी चाहिए, लेकिन सारी की सारी संपत्ति या ज़्यादातर संपत्ति केवल कुछ लोगों के पास हो, ये नहीं चाहते थे। फिर इसके बाद एक वर्ग था उदारवादी लोगों का, जिन्हें हम लिबरल भी कहते हैं, यानी ये क्या चाहते थे, इनके क्या विचार थे, देखते हैं एक बार।
उदारवादी ऐसा राष्ट्र चाहते थे जिसमें सभी धर्मों को बराबर का सम्मान और जगह मिले, यानी सभी जो वर्ग हैं, चाहे वो अमीर हों, गरीब हों, सभी धर्मों को बराबर का सम्मान दिया जाए और उन्हें जगह भी दी जाए। वंश आधारित शासकों की अनियंत्रित सत्ता के विरोधी थे, यानी ये नहीं चाहते थे कि वंशवाद चले, यानी एक राजा फिर उसके बाद उसका पुत्र राजा फिर उसके बाद, इस तरह से नहीं। वे सरकार के समक्ष व्यक्ति मात्र के अधिकारों की रक्षा के पक्षधर थे, यानी वो उन्होंने वो इस बात के पक्ष में थे कि भाई हर व्यक्ति के पास अपने अपने अधिकार होने चाहिए। ये समूह प्रतिनिधित्व पर आधारित निर्वाचित संसदीय सरकार के भी पक्ष में थे, यानी ये चाहते थे कि लोकतंत्र आए, यानी समूह प्रतिनिधित्व होना चाहिए, ना कि किसी एक व्यक्ति का शासन होना चाहिए। उन्होंने सुप्रशिक्षित न्यायपालिका का पक्ष लिया, यानी वो ये चाहते थे कि न्यायपालिका भी हो जो कि ट्रेंड होनी चाहिए और वो अपना काम करे। ये लोग सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार के पक्ष में नहीं थे। जो उदारवादी थे वो नहीं चाहते थे कि सभी लोगों को वोट देने का अधिकार मिले। तो चलिए अब देखते हैं अगला टॉपिक। फिर है समाजवाद का अर्थ। देखिए समाजवाद का अर्थ क्या होता है। समाजवाद एक राजनीतिक, सामाजिक और आर्थिक चिंतन है जिसका आधार उत्पादन के साधनों पर सामाजिक स्वामित्व है। कहने का मतलब ये है कि जो समाजवाद है वो ये चाहता है कि जो उत्पादन के साधन है ना, उन पर पूरे समाज का अधिकार होना चाहिए, ना कि सिर्फ पूंजीपतियों का। समझ में आई? अब हम समाजवाद की प्रमुख विशेषताओं को जानेंगे, जैसे कि समाजवाद जो एक विचार है, समाजवाद क्या है? एक विचार है। अब वो क्या सोचता है, उसमें क्या विचार होना चाहिए समाजवाद में? देखिए समाजवाद निजी संपत्ति पर आधारित अधिकारों का विरोध करता है। समाजवाद ऐसा कहता है कि समाज ऐसा होना चाहिए कि निजी संपत्ति नहीं होनी चाहिए, बल्कि जितनी भी देश की संपत्तियां हैं उस पर समाज, पूरे समाज का अधिकार होना चाहिए। यह पूंजीवाद और मुक्त व्यापार के खिलाफ है। पूंजीवाद को बिल्कुल नहीं चाहता, ये नहीं चाहता कि अमीर अमीर होता जाए और गरीब गरीब होता जाए, बल्कि सभी को बराबरी का अधिकार मिले, ऐसा समाजवाद में के अनुसार होता है। इसके अनुसार उत्पादन और वितरण समाज या राज्य के हाथ में होना चाहिए, यानी जो भी उत्पादन, जो भी फैक्ट्री लग रही है ना, वो केवल किसी व्यक्ति के हाथ में, निजी व्यक्ति के हाथ में नहीं होनी चाहिए, बल्कि उस पर समाज या राज्य यानी सरकार का अधिकार होना चाहिए। और समाजवाद में राज्य और नागरिकों के कर्तव्य व अधिकारों के वितरण पर भी विचार किया गया, यानी जितने भी नागरिक हैं सभी को अधिकार भी मिले और साथ में उनके कर्तव्य भी निर्धारित हों। तो चलिए अब हम चल रहे हैं प्रश्नोत्तर की ओर। पहला प्रश्न है कि समाजवाद से आप क्या समझते हैं? तो चलिए देख लेते हैं इसका उत्तर। तो ये है उत्तर नंबर एक। ठीक है, मैं यहाँ पर आपको मार्क करवा रहा हूँ, आप इसमें से देख के लिखिएगा। उत्तर नंबर एक, समाजवाद का अर्थ। समाजवाद एक राजनीतिक, सामाजिक और आर्थिक चिंतन है, यानी विचार है, जिसका आधार उत्पादन के साधनों पर सामाजिक स्वामित्व है। यहाँ तक आपने उत्तर नंबर एक लिखना है।
फिर है प्रश्न नंबर दो, समाजवाद के संपत्ति और उत्पादन के साधनों पर क्या विचार है? तो देखो ये है आपका उत्तर नंबर दो, ठीक है। उसका पहला पॉइंट तो आप ये लिखोगे, समाजवाद निजी संपत्ति पर आधारित अधिकारों का विरोध करता है, और इसका दूसरा पॉइंट लिखोगे ये वाला, इसके अनुसार उत्पादन पर, उत्पादन और वितरण पर समाज या राज्य अथवा सरकार के हाथ में ये होना चाहिए। तो ये है आपका उत्तर नंबर दो, याद रखना, ऐसे ही लिखना, पॉइंट नंबर एक, पॉइंट नंबर दो। फिर तीसरा प्रश्न है कि पुरातनवादियों के क्या विचार थे, यानी पुरातनवादी कैसा समझते थे, उनके क्या विचार थे। तो ये है आपका उत्तर नंबर तीन, ठीक है। आपने ये तीनों पॉइंट लिखने हैं। एक पॉइंट, उन्नीसवीं सदी तक आते आते वे इस बात को स्वीकार करने लगे कि परिवर्तन अवश्यंभावी है, जो उनके पुराने विचारों के विपरीत था, जो परिवर्तन का विरोध करते थे। फिर दूसरा पॉइंट, परंतु वे चाहते थे कि अतीत का सम्मान किया जाए। और तीसरा पॉइंट, उनके विचार से परिवर्तन की प्रक्रिया धीमी हो। तो आपको यहाँ तक उत्तर नंबर तीन लिखना है। फिर है प्रश्न नंबर चार, आमूलचूल परिवर्तनवादियों एवं उदारवादियों के विचारों की तुलना कीजिए। तो देखते हैं इसका उत्तर। ये है आपका उत्तर नंबर चार। आपने ऐसे लिखना है, देखो बेटा, कि आपने एक टेबल बनानी है इस तरीके से, ठीक, जैसे मैं यहाँ पर बना के दे रहा हूँ आपको, और आपने ये दोनों लिखने हैं, दोनों आप चाहें तो इसमें से जैसे चार चार पॉइंट ही लिख लें या तीन पॉइंट ही लिख लें, वो भी चलेगा। तो जैसे आप कैसे लिखोगे, बीच में ऐसे लाइन डाल लेना इसकी एक, ठीक है। एक तरफ आपने आमूलचूल परिवर्तनवादी लिखने हैं और दूसरी तरफ लिबरल लिखने हैं। तो पहला पॉइंट ये हो जाएगा, आबादी में बहुमत के आधार पर शासन चाहते थे और ये चाहते थे कि सभी धर्मों को बराबर का सम्मान मिले। और फिर दूसरा है कि इन्होंने इनमें से बहुत सारे लोगों ने महिला समर्थन, महिला मताधिकार आंदोलन का समर्थन किया और इनका आप ये कर देंगे ये वाला, ठीक है। फिर ये तीसरा पॉइंट लिख दो, इधर का तीसरा पॉइंट, ये चौथा पॉइंट और ये चौथा पॉइंट। बस इतना इतना आप करोगे, इससे ज़्यादा करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो ये तो थी आज की वर्कशीट। अगर मेरे इस तरह समझाने से अब आपको समझ में आने लगा है तो इस चैनल और वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और टेलीग्राम ऐप पर हमारा चैनल ज्वाइन करना ना भूलिएगा, जिसको ज्वाइन करने का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। लेकिन ये भी याद रखिएगा, घर से बाहर निकलते समय मास्क अवश्य लगाएं और जब भी आपकी बारी आए कोरोना का टीकाकरण अवश्य कराएं, क्योंकि कोरोना को हराना है और ज़िंदगी को एक बार फिर से सुहाना बनाना है। इसी उम्मीद के साथ थैंक यू वेरी मच.